Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास सेवेंथ हिंदी की बुक का चैप्टर शाम एक किसान। चैप्टर क्या है? एक कविता है और ये कविता जो है वो लिखी है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने। तो इस कविता में क्या कहा गया है वो सारा का सारा कुछ हम इसमें अच्छे से देखेंगे। तो देखिए, स्टार्टिंग में हमसे ये बोलते हैं, आकाश का साफा बांधकर सूरज की चिलम खींचता बैठा है पहाड़, घुटनों पर पड़ी है नदी चादर सी, पास है दहक रही है, पास ही दहक रही है पलाश के जंगल की अंगीठी, अंधकार दूर पूर्व में सिमटा बैठा है भेड़ों के गल्ले सा। तो इसका मतलब क्या है? तो सबसे पहले हम लोग ना वो देख लेते हैं कि शब्दों के क्या-क्या अर्थ हैं। तो साफा, पहला शब्द इसमें इस्तेमाल किया गया है साफा। अब साफा जो ये शब्द है इसका मतलब होता है पगड़ी। ये देखिए किसान ने क्या बांध रखी है, पगड़ी। ठीक है, तो जो साफा शब्द है ना, इस शब्द का अर्थ हमारा आता है पगड़ी। फिर ये देखिए चिलम। चिलम का मतलब होता है जिसमें तंबाकू रखकर आग भरी जाती है ना, चिलम फूकते रहते हैं। चिलम आपने देखा होगा कि तंबाकू सा ऐसे करके बना सा होता है, उसको फूकते रहते हैं ऐसे ऐसे करके, तो वो चिलम होता है। और फिर उसके बाद आता है बैठा है पहाड़, आ, तो मतलब एक इंसान बैठा है, इस तरीके की बात। फिर आता है दहक। दहक का मतलब होता है जलना। पलाश, पलाश होता है लाल रंग का एक फूल। यहाँ पर जो पलाश शब्द है लाल रंग का फूल होता है। अंगीठी होता है जिसमें आग लगाई जाती है। पूर्व यानी कि पूरब, ईस्ट की डायरेक्शन। सिमटा मतलब एक तरह से इकट्ठा हुआ। गल्ले सा, गल्ला मतलब समूह, झुंड। तो ये हम लोगों ने अर्थ देख लिया। अब ये जो है यहाँ से यहाँ, ये जो है मतलब इसका अर्थ क्या है, इस चीज़ का अब हम लोग मीनिंग समझेंगे। तो वैसे हम लोगों को इसमें पोएम के लास्ट में बता रखा है, पहले हम इसका मीनिंग देख लेते हैं। तो इसमें बताया गया है कवि ने जाड़े के शाम की प्रकृति दृश्य का चित्र किया है। मतलब शाम का एक तरीके से समय है जिसे उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे मानो शाम एक किसान हो। शाम मतलब शाम का समय होता है ना, इवनिंग टाइम। तो इस तरीके से कवि ने आ, मतलब जो इवनिंग का टाइम होता है, जो शाम का टाइम होता है ना, उसको एक किसान से कंपेयर किया है। तो यहाँ पर ना पोएम में कंपैरिजन किया गया है शाम को, यानी कि इवनिंग के टाइम को एक किसान से। इस कविता में पहाड़ किसी किसान की तरह बैठा हुआ दिखाया गया है। तो हमें ऐसा दिखा रखा है जैसे पहाड़ जो है ना वो एक किसान की तरह बैठा हुआ है, है ना, बैठा है पहाड़। तो पहाड़ जो है वो किसान की तरह बैठा हुआ है, जिसके सर पर साफे के रूप में आकाश बंधा है। तो सर में क्या है, वाइट कलर का साफा, पगड़ी है, यानी कि ये जो किसान है ये एक पहाड़ है और पहाड़ के ऊपर जो बादल है, उसको किसान की पगड़ी से कंपेयर किया गया है। उसके घुटने पर चादर की तरह नदी पड़ी है। तो जो घुटने पर कपड़ा बंधा होता है ना, लुंगी टाइप की, उसको कहा है ये नदी है। उसके सामने सूरज चिलम की भांति रखा हुआ सा लगता है और जो चिलम पीता रहता है, ऐसा लगता है जैसे सूरज हो। समीप ही, जैसे कि यहाँ पे है ना, ये देखिए, ये वाली जो पिक्चर बनाई हुई है ना, बिल्कुल ऐसा ही है कि शाम जो है वो पहाड़ के जैसे एक तरह से पहाड़ है वहाँ पे मतलब किसान है, उसके शाम की जो आसमान होता है, वो किसान की पगड़ी है, सूरज जो होता है, वो किसान की चिलम है और उसके पैर पे क्या है, एक नदी सी बह रही है। इस तरीके से कवि बोल रहा होता है। उसके सामने सूरज चिलम की भांति रखा सा लगता है। पास में ही एक पलाश का जंगल है, जिसमें पलाश जो है ना, उसके फूल लाल लाल से रंग के होते हैं। तो पलाश का ये देखिए, यहाँ पर ये जंगल है, जो ऐसा लग रहा है जैसे कि चिलम हो, क्योंकि इसके लाल रंग के फूल होते हैं, जैसे उसमें अंगीठी हो, उसके पास ही पलाश का जंगल सा लगता है। अंधकार दूर पूर्व में ऐसे दिखाई दे रहा है, ईस्ट वाला जो साइड है, ठीक है, तो वहाँ पर अंधकार ऐसा लग रहा है, मतलब जैसे कि मानो भेड़ों का समूह हो। अंधेरा ऐसा लग रहा है जैसे कि बहुत सारी भेड़ इकट्ठी होकर के वहाँ पर आ गई हो। अचानक मोर के बोलने की जो है आवाज़ सी आ जाती है। तो ऐसा लगता है मोर के बोल मतलब इस एकदम से आवाज़ आ जाती है, तो ऐसा लगता है कि किसी ने किसान को आवाज़ दी है। उसी के साथ ऐसा लगता है जैसे चिलम औंधी गिर पड़ी है, क्योंकि सूरज डूब गया है और धुआँ उठने लगा जैसे कि अंधकार हो गया है। तो इसमें देखिए ऐसा ही बोला गया है कि अंधकार दूर पूर्व में सिमटा बैठा भेड़ों के गले सा। अचानक मोर बोला, अचानक से मोर की आवाज़ आती है, जैसे किसी ने आवाज़ दी, सुनते हो, चिलम औंधी, धुआँ उठा, सूरज डूबा, अंधेरा हो गया। तो पूरी की पूरी जो प्रकृति है ना, उसको एक तरह से किसान से कंपेयर करके बताया गया है। तो जैसे कि इसमें है, कवि ने किसान के रूप में जाड़े की शाम के प्राकृतिक दर्शन का चित्रण किया है। तो शाम जाड़े का मतलब सर्दियों के मौसम में जैसे शाम लगती है ना, शाम का जो मौसम होता है उसको किसान से कंपेयर करके बोला है। इस प्राकृतिक दृश्य में पहाड़ जो हैं वो बैठे हुए किसान की तरह दिखाई दे रहे हैं। आकाश उसके सर पर बंधे साफे के समान है। पहाड़ के नीचे बहती हुई नदी घुटनों पर रखी चादर जैसी है। पलाश के पेड़ों पर खिले लाल लाल फूल जलती अंगीठी के समान पूर्व आसमान पर घना जो अंधेरा सा है वो झुंड भेड़ों की झुंड के जैसा है, जो कि पश्चिम दिशा में डूबा हुआ है। और जो लाल लाल सा रंग होता है ना आसमान का, उसको पलाश के पेड़ों जैसा दिखाया गया है। ये पूरा दृश्य जो है वो शांत है। अचानक एकदम से मोर बोल उठता है, मानो किसी ने आवाज़ लगाई हो, सुनते हो, जैसे कि मतलब मोरों की आवाज़ आती है तो ऐसा लगता है जैसे कि किसान को कोई आवाज़ लगा रहा हो। उसके बाद यह दृश्य घटना में बदल जाता है। चिलम उलट जाती है, आग बुझ जाती है, धुआँ उठने लगता है, सूरज डूब जाता है, शाम ढल जाता है और अंधेरा हो जाता है।